नमस्कार में वर्तिका सिंग और आप देख रहे हैं क्लाउन टाइंस ब्रेकिंग न्यूज की खास ख़बर अब ख़बरे विस्तार से तबला समराग पद्विभुश्ण पढ़ने की सर्माराज के सोमे जन्म दिन पर विशेश आयोजन का संकल्प लिया गया है इस वक्त हमारे साथ होनकी पुत्री अंजली मिस्रा अंजली जी क्या है पूरा आयोजन कल 3 सप्टेंबर 2022 को मेरे पिता पद्विभुश्ण पंडित किशन माराज जी का 99 वर्ष संपूर्ण होके सौमा वर्ष उनका शुरू होनी जा रहा है इस उनके जन्म दिवस को मैं उनका पूरा परिवार और सारे सुपचिंतक और सारे सिश्यगन पूरा बनारस हम लोग सब लोग मिलके ये संकल्प लिये हैं कि इसको पूरा मोहत्सो के रुप में हम लोग पूरे वर्ष इसको मनाएंगे 3 सप्टेंबर 2023 तर और ना बनारस बनारस के अलावा बनारस से बाहर भी कई जगे ये प्रोग्राम हो रहा है पूरे वर्ष और इंडिया में ही नहीं इंडिया से बाहर भी जहां भी उनके इस्टूडेंट लोग हैं वो उनका परिवार जहां भी है वो लोग भी कारेक्रम कर रहे हैं सबसे बात हो गई है कल अभी इसकी शुरुवात पिता जी के इस्पृति में या बना हुआ सरसुती कक्ष इससे हम लोग शुभारंब कर रहे हैं सरसुती जी के सामने इसकी शुरुवात होगी तो सबसे पहला घर से उनके शुरू होने वाले कारेक्रम में हमारे बनारस के प्रवीड उद्धाव जी अपना तबला प्रस्तूत करेंगे उसके बाद देवाशी जी अपना गायन की प्रस्तूती देंगे और अंदिम कार कारेक्रम के रूप में बनारस के उबरते हुए बहुत ही प्रसिद्धी को प्राप्त करते हुए युवा कलाकार विशाल कृष्णा जी अपना डांस देंगे और इसके साथ तीन सप्टेम्बर को ही कल ही कल के डेट पे पूना में अर्विंद आजाद जी कल उन्होंने भी स कारेक्रम आयुजनत करते हैं तो वो कल शुरू कर रहे हैं और वो भी पूरे वर्ष कारेक्रम कर रहे हैं और इसमें बहुत बड़े बड़े कलाकार शिर्कत करेंगे उनका तो 5-6 मेने का कारेक्रम टैंब हो चुका है जिसमें की हरी प्रसाद चोरसिया जी, विराज अमर, कुमार बोश जी, सुक्वेंदर सिंग पिंकी, शुब महराज ये सारे लोग उसमें आ रहे हैं संजू सहाई जी, सबका कारेक्रमों का और इसका अंत वो बनारस में आके ही करेंगे अगले साल 2023 में 3 सप्टमबर को उसके बाद इसी के साथ शुब महराज जो पिता जी के नाती हैं और वो इस कारेक्रम को इस रूप में कर रहे हैं कि हर शनिवार, कल से हर शनिवार को एक इंट्रिव्यू करेंगे मेरे इंडिया के सारे वरिस्ट कलाकारों का ये एक श्रिंखला अपना चलेगा जो कि उसी साब से आप समझ लीजे कि 2022 से 2030 तक हर शनिवार को एक इंटरव्यू होगा जो कि पिता जी के पेज से चलेगा आप लोग उसको जरूर देखिएगा और उसमें सबसे पहले अमजद अली खासाब के इंटरव्यू से शुरुवात हो रही है और उमीद है उसमें आग पिर हुसेन खासाब का और हरी प्रसाद चरसिया जी का पुमार गोश जी का पुरन माराज भहिया का और बहुत बड़े-बड़े आर्टिस्टों का उसमें इंटरव्यू पूरे साल एक साल इस चीज को इस तरीके से शुव माराज जी कर रहे हैं तो मदब हर तरीके से पित ज़्यूरे हुए है शार्दा ग्लोबल और अधा ग्लोबल इवेंट्स एन ऐसार फाउंडेशन के फाउंडर डारेक्टर नेरश शर्मा जी वो हमारे साथ पूरा हमारे हमें सायोग कर रहे हैं हमारे साथ जुड़े हुए हैं और कल यह बहुत खुशी की बात है यह आप ब विचार किया हुआ है आप सभी को नमशकार मैं नीरेश कुमार सर्मा एक महान विभूती के काशी में अग्मन होने के वाजुद हम लोग मौजुद नहीं रहे पर हमारा अंतिम शण हमारे जीवन का अगर उनके कारी में लग जाए तो यह बढ़त ही सोभा की सारी रहूंग इसी विचार धाराओं पे हमने चलते हुए सताबदी महसव को ब्राट रूप में बनाने के लिए और महसव को सेलिप्रेशन के लिए पूरे भारत वर्ष और अंतराश्ट्यस तर पे कारीक्रमों का सही आयोजन किया जाए और महाराजी को फिर से स्मृत किया जाए हमारे मह राजी हर दम भारत के हर एक व्यक्ति हर एक नागरिक के स्मृति में हो और ऐसे महान जितने भी कलाकार हैं उनकी स्मृतियां बनी रहें इसी के समख शुरूप में कल एक हमने इसकी प्रिस्क्रम्स करके और दुबारा कल प्रोग्राम का आयोजन किया है जिसमें हमारे RBI की C CGM स्रीमती रेवती एयर जी रहेंगी और CGM RBI मुंबई से आरतिश इनहां जी प्रस्तुत कर रही हैं और उनका यही था काशी आगमन पे आने के बाद कि महराजी जैसे जन्म जन्म हुआ है उनके इस तल पे आजाएं और वो अभी हूत हो जाएं इसलिए वो कल यहां पे आ पायम और उसके बाद पानीपत उसके बाद चंडीगाड लोधियाना अमरित सर लखनाओ जैपूर इसे अन्यान सब्सक्राइब सहरों में प्रोग्राम का आयूजन किया जा रहा है जिसकी विस्तित जानकारी सभी पत्रकारबंदू और सभी जहांगरिकों और सोशल मीडिय कि माद्यम से दिया जाएगा धन्यवाद